इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, निफ्टी के बारे में जानेंगे। निफ्टी का day chart, weekly chart, monthly chart कैसा कह रहा है और शॉर्ट टर्म का चार्ट यानी 15 मिनट चार्ट और आधे घंटे का चार्ट क्या बोल रहा है और निफ्टी की जो रेंज आ रही है बजट की वो आपको बड़े शॉक कर देगी। वो आ रही है 15,100 से लेके 19,800 तक की। तो इसको हम समझेंगे इस रेंज में किस तरीके से निफ्टी बिहेव कर सकता है और प्रीमियम कैसे चल रहे हैं ऑप्शन के, ये सारे पर्टिकुलर पॉइंट्स हम समझने की कोशिश करेंगे जो कि हमारे लिए मंडे और ट्यूसडे का ट्रेडिंग सेशन में मदद करेंगे। तो जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चेन डाटा पे और समझते हैं यहाँ पे निफ्टी का डाटा क्या बोल रहा है और चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे। प्लस साथ ही में मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा जो कि आपको मार्केट का बॉटम और टॉप समझने में आपको हेल्प करेगा। तो सबसे पहले यहाँ पे देखो, कल के वीडियो में मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया था। उसमें मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जो ग्लोबल मार्केट की वजह से हमारे ट्रेडिंग सेशन में यानी सेकंड हाफ में जो प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली थी, जैसे कि डाउ फ्यूचर 300-400 पॉइंट नीचे हो गया था, तो हमारा मार्केट स्लिप कर गया था, bank Nifty ऑलमोस्ट 300 पॉइंट गिर के बंद हो गया था। तो कल के वीडियो में मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि जब भी मार्केट का अगर बॉटम बनना है तो मार्केट को गैप डाउन ओपनिंग दिखानी है, क्योंकि लॉजिकली अगर ये सोचा जाए, देखो सिंपल ही चीज़ है, फेड का डिसीजन आया, फेड के डिसीजन वाले दिन डाउ 400 पॉइंट ऊपर ट्रेड कर रहा था, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ गई, नेगेटिव में क्लोज हो गया 200 पॉइंट। अगले दिन फिर गैप अप ओपनिंग हुई 200-250 पॉइंट की, फिर प्रॉफिट बुकिंग आ गई। यानी होता क्या है कि जब भी मार्केट नेगेटिव ट्रेंड में है और अगर मार्केट को बॉटम बनाना है तो मार्केट कभी भी गैप अप खुल के बॉटम नहीं बना सकता, यानी गैप अप खुल के ऊपर भागता चला जाए ऐसा पॉसिबिलिटीज़ बहुत कम होती हैं। क्योंकि अगर गैप अप होगा तो बायर को कंफर्ट ही नहीं होगा ऊपर बाय करके उसको होल्ड कराने का, और उसकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा कम रहती है। Let us suppose अगर हम निफ्टी की बात करें, निफ्टी को बॉटम बनाना है और निफ्टी अगले दिन 200 पॉइंट 300 पॉइंट ऊपर खुल रहा है, तो क्या बायर इंटरेस्टेड रहेगा? क्योंकि बायर की ऑलरेडी 300 पॉइंट की प्रॉफिटेबिलिटी जा चुकी है, उसको उसके बाद मार्केट को स्ट्रेच करना पड़ेगा तब उसको प्रॉफिट मिलेगा। समझ रहे हैं? अगर बायर को नीचे से मार्केट को ऊपर ले जाना है तो वो क्या करेगा, वो नीच बिल्कुल बॉटम से ट्राई करेगा कि हाँ भैया गैप डाउन ओपनिंग हो तब मैं बाइंग के लिए कंफर्ट में जाऊंगा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ आती है कि मार्केट गैप डाउन होता है तो उस केस में क्या होता है, जो शॉर्ट सेलर होते हैं उनके पास क्लियर कट अपॉर्चुनिटी दिखती है प्रॉफिट बुकिंग करने की, क्योंकि उनको ओवर the night एक अच्छा प्रॉफिट दिख रहा होता है और लगभग लगभग मार्केट उसी लेवल के पास ट्रेड कर रहा होता है जो उसने प्रीवियस कुछ दिन में लो बनाए होते हैं। तो वहाँ से दोनों का कंफर्ट रहता है, बायर का भी कंफर्ट रहता है और प्लस सेलर का प्रॉफिट बुकिंग का कंफर्ट रहता है। तो इसीलिए मार्केट वहाँ पे बॉटम आउट बनाता हुआ दिखाई देता है, जैसे कि कल नैस्डैक में हुआ। आप देख रहे हो नैस्डैक अराउंड, ये नैस्डैक की कैंडल है, लो जो था वो था अराउंड 13,900 के करीब का और हाई आपका बना है 14,450 का। ऑलमोस्ट 550 पॉइंट की रिकवरी है डे लो से।
ठीक है ना। तो यहाँ पे ये कंफर्मेशन कहीं ना कहीं यहाँ पे मिलता मिल रहा है कि अब ये बॉटम आउट हो गया है। तो ये बॉटम आउट हो गया तो हमें क्या चीज़ पे फोकस करना चाहिए? अब हमें अपने मार्केट पे लॉन्ग साइड पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि जैसी ये थोड़ा सा और बाउंस करेगा तो हमारे पास जो हमारा मार्केट है वो वैसी रॉकेट की तरह चलता है, कोई उसको इतनी जल्दी नहीं है, क्योंकि हमारे पास इंटरनल फंड्स बहुत ज़्यादा हैं, एस I Ps का कंटिन्यूसली फ्लो यहाँ पे चल रहा है और डी I Is अच्छा खासा मार्केट को सपोर्ट कर रहे हैं rather than F I I selling की बात। और रही F I I selling most probably एक तारीख के बाद वो भी ना देखने को मिले, तो उसी को हम डिस्कस कर रहे हैं और Nifty की रेंज को समझ रहे हैं। सबसे पहले मैं चलता हूँ यहाँ पे Nifty एन एस सी की वेबसाइट पे और यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ Nifty की रेंज क्या है। देखो मैंने इसको रिफ़्रेश किया, अब आप देखो Nifty की रेंज 15,100 से लेके, ये वीकली सीरीज है तीन फरवरी की, 15,100 से लेके 19,800 की रेंज, और हम ट्रेड कर रहे हैं 17,100 पे, तो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बहुत ही बड़ी 2000 पॉइंट से ज़्यादा की ये रेंज दिख रही है, 2000 पॉइंट 2500 पॉइंट की ये रेंज दिख रही है। और इसमें सबसे अच्छी चीज़ क्या है, ऐसा नहीं है कि इन स्ट्राइक पे ओपन इंटरेस्ट नहीं है। आप देखो 15,100 की पुट पे आपको दिख रहा है कितना ओपन इंटरेस्ट है, करीब करीब 59,000 का ओपन इंटरेस्ट है। और कॉल पे आप देख सकते हो सत्रह हज़ार नौ सौ, उन्नीस हज़ार आठ सौ की कॉल पे आपको 78,000 का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। अगर नीचे बढ़ता हूँ तो 78,000 के नियर बाय में अगर देखा जाए तो उन्नीस हज़ार पाँच सौ पे आपको कितना है, इक्यावन हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। उन्नीस हज़ार के लेवल पे करीब करीब अस्सी हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। इसके साथ और नीचे बढ़ते हैं तो अठारह हज़ार पाँच सौ पे इकसठ हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है, ठीक है। और अगर इसके और नीचे बढ़ते हैं तो अठारह हज़ार की जो लेवल है वहाँ पे कितना है, अठारह हज़ार पाँच सौ पे इकसठ हज़ार का है और अठारह हज़ार पे करीब सेवेंटी सेवन थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। तो इसका मतलब क्या हो रहा है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब सिर्फ इतना सा है कि कहीं ना कहीं जो ट्रेडर्स हैं, जो ऑप्शन सेलर्स हैं, वो मार्केट में ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि बजट के बाद एक बड़ा मूव आ सकता है, आइदर अप साइड और आइदर डाउन साइड। इसीलिए आपको यहाँ पे दिख रहा है कि इतनी बड़ी रेंज पे ओपन इंटरेस्ट बने हुए हैं, मतलब हर 500 पॉइंट को छोड़ के, यानी अगर 18,000 पे आपका 80,000 का ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ पे 77,000 का ओपन इंटरेस्ट है, तो इसके बाद सीधा 500 पॉइंट छोड़ के आपको एक बड़ा ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो जो ऑप्शन सेलर्स हैं उनको ये लग रहा है कि मार्केट कहीं ना कहीं बड़ा मूव दे सकता है, ठीक है। पुट साइड की बात करें तो पुट साइड पे आपको दिखेगा सत्रह हज़ार की पुट पे इकतीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। इसके बाद बड़ा ओपन इंटरेस्ट देखा जाए सोलह हज़ार पाँच सौ की पुट पे करीब पैंतालीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है, सोलह हज़ार की पे करीब करीब उनतालीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है। उसके नीचे और बढ़ते हैं तो हमें दिख रहा है पंद्रह हज़ार पाँच सौ पे अड़तालीस हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है।
तो ये चीज़ यहाँ पे क्लियरली दिख रही है कि मार्केट ये एक्सपेक्ट कर रहा है कि बड़ा मूव आ सकता है। बड़ा मूव को कैसे आपको प्ले करना है उसका सिंपल सा लॉजिक है कि अगर आपको यहाँ पे प्ले आउट करना है तो देखो सिंपल सी कम रिस्क पे आप चाहते हो कि अगर मार्केट में मूव आ सकता है बड़ा, तो जाहिर सी बात है आपको ये दूर के ऑप्शन बाय कर लेने चाहिए, ठीक है ना। ये अठारह हज़ार के ऊपर की अठारह हज़ार की कॉल देखो थर्टी सेवन रुपीज़ की चल रही है, ठीक है। ये थोड़ी महंगी है, अठारह हज़ार पाँच सौ की कॉल देखते हैं, हाँ आठ रुपये की चल रही है। इस आठ रुपये के ऊपर के ऑप्शन आपको बाय कर लेने चाहिए। इवन अठारह हज़ार पाँच सौ से लेके उन्नीस हज़ार के ये सारे ऑप्शन एक लॉट, दो लॉट, तीन लॉट में बाय कर लेने चाहिए। लेकिन ये चीज़ समझ लीजिए, अगर वन वे मूव आता है, मतलब अगर मार्केट बजट वाले दिन ही अगर भागता है तो इन ऑप्शंस में बहुत ही अच्छा प्रॉफिट मिल जाएगा। क्यों मिल जाएगा? क्योंकि देखो एक तो ये फार अवे के ऑप्शन है, दूसरी चीज़ है अगर मार्केट दो तीन परसेंट चार परसेंट का मूव दे देता है अगर इंट्राडे में, तो जो फार अवे के ऑप्शंस होते हैं ना ये बहुत तेज़ी से भगते हैं। मतलब आप समझ लीजिए अगर निफ्टी ने तीन परसेंट का मूव दे दिया तो ये उन्नीस हज़ार की जो कॉल है ना, जो ढाई रुपये की चल रही है, इसको पंद्रह बीस रुपये पहुंचने में कोई ज़्यादा देर नहीं लगेगी। इवन हो सकता है ये चालीस भी पहुँच जाए, क्योंकि जब वन वे मूव आता है तो because of gamma effect की वजह से ये ऑप्शंस बहुत तेज़ी से भागते हैं दूर के, क्योंकि पास के ऑप्शन ऑलरेडी महंगे हो चुके होते हैं, तो वहाँ पे जो बायर्स हैं वो दूर के ऑप्शंस को तुरंत बाय करने की कोशिश करते हैं। तो थोड़ा सा आप इन ऑप्शंस पे ध्यान दे सकते हो अगर आप कम रिस्क पे लेना चाहते हो। दो हज़ार तीन हज़ार रुपये के रिस्क में ये बहुत अच्छे ऑप्शंस हैं। आप इनकी लेटेस्ट सपोज आप एक लॉट अठारह हज़ार सात सौ की कॉल का लेते हो, देखो अठारह हज़ार छः सौ लाइफ टाइम आई है, अगर निफ्टी ने मूव दिया तो अठारह हज़ार छः सौ डेफिनेटली टच कर देगा, ठीक है। तो अठारह हज़ार छः सौ की क्या छः रुपये का ऑप्शन है। आप अगर इसके दो लॉट, तीन लॉट, चार लॉट भी लेते हो तो कितना इन्वेस्टमेंट आपका लग रहा है, मुश्किल से पाँच सौ, छः सौ, सात सौ रुपये का इन्वेस्टमेंट लग रहा है, ठीक है। तो आप पाँच सौ, छः सौ, सात सौ रुपये में आपको यहाँ पे इसका टारगेट पचास भी मिल सकता है, सौ भी मिल सकता है, ठीक है ना। तो ये चीज़ आप क्लियरली यहाँ पे समझ लीजिए। तो ये Option Chain की रही कहानी। अब बात कर लेते हैं निफ्टी के चार्ट की। अगर हम निफ्टी का चार्ट देखें तो यहाँ पे बहुत से लोग मेरे को भी पूछ रहे थे कि आप किस साइड में पोजीशन बनाना पसंद करोगे। देखो मैंने जो पोजीशन बनाई है वो लॉन्ग साइड की पोजीशन बनाई है और फोर्टी टू थाउजेंड की कॉल bank nifty की और निफ्टी की अठारह हज़ार छः सौ की कॉल मेरे पास पड़ी हुई है मंथली सीरीज़ में, वीकली सीरीज़ में नहीं है, मंथली सीरीज़ में है। उसके पीछे का रीज़न भी मैं बताऊंगा कि उसके पीछे का रीज़न क्या है, है उसको भी मैं अभी आपको, आपको समझाता हूँ। तो देखो सबसे पहली चीज़, ठीक है, यहाँ पे आ जाते हैं हम सेंसिबल की साइड पे आते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि मैंने मंथली में क्यों बनाई है पोजीशन, वीकली में क्यों नहीं बनाई है। आप देख सकते हो यहाँ पे अगर आपको Nifty में ही आपको ईजिली समझ में आ जाएगा। देखो 18,600 की जो कॉल है ये रही, 18,600 की कॉल है, कितने की चल रही है, छः रुपये की, ठीक है। इसका आईवी कितना है, thirty two point zero zero का, ठीक है। अब मैं अगर मंथली की लगाता हूँ तो मंथली में आपको क्या है, इसका आईवी कितना दिखेगा, 18,600 की कॉल का आईवी आप देख सकते हो। 18,600 की कॉल का आईवी आपका कितना है, सिर्फ 21.79 का। समझ रहे हो कि होगा क्या, because of expectations जो है वो वीकली सीरीज़ में बहुत ज़्यादा है, तो वहाँ पे आईवीज़ भी बहुत ज़्यादा है, ठीक है ना। मंथली में इतनी ज़्यादा आईवीज़ नहीं है। आप देखो मंथली के जो आईवीज़ हैं वो नॉर्मली हैं, 23-24 के बीच में तो ये वैसे ही चलते रहते हैं। तो अगर मार्केट में मूव नहीं आया तो because of IV crash की वजह से मार्केट में जो भी बायर्स हैं ये at the money near by सत्रह हज़ार सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, अठारह हज़ार के जो लेवल्स के हैं, इनमें जो आईवीज क्रैश होंगी जिसकी वजह से प्रीमियम ड्रॉप होगा वो बहुत फास्ट होगा। मंथली में इतनी जल्दी नहीं होगा। मंथली में क्या है कि ऑलरेडी आईवीज उसी लेवल पे चल रही है, क्योंकि जो वीकली का जो प्रीमियम है, वीकली का जो पोजीशन साइजिंग है वो मंथली से बहुत ज़्यादा बना हुआ है because of event के चक्कर में। अगर इवेंट के बाद मार्केट मूव नहीं देता है, साइडवेज ही चला जाता है, तो होगा क्या, वीकली में बहुत तेज़ी से आईवीज क्रैश होंगी, ना कि मंथली में, समझ रहे हो। और अगर मार्केट मूव दे देता है तो वीकली में नो डाउट प्रॉफिट ज़्यादा भी बन सकता है रेदर देन मंथली का, बट प्रॉफिट लगभग लगभग मेरे को जितना एक्सपेक्टेशंस होगा उतना ही तो चाहिए होगा। Let us suppose market move भी देता है, अठारह हज़ार छः सौ पहुँच जाता है, ठीक है, अठारह हज़ार छः सौ की कॉल कितने की चल रही है, फोर्टी एट रुपीज़ की चल रही है, ठीक है, चार सौ पहुँच जाएगी, ठीक है, वीकली में भी वो चार सौ पाँच सौ पहुँच जाएगी, लेकिन प्रॉफिट तो मैं उतना ही कमाऊंगा तीन सौ चार सौ का। ऐसा तो नहीं है कि वीकली में मैं बिल्कुल एंड तक रखूँगा, सौ दो सौ पॉइंट में लोग निकल जाते हैं, यहाँ तो चार सौ पॉइंट पाँच सौ पॉइंट के लिए कौन होल्ड करता है, समझ रहे हैं। तो कम रिस्क पे थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट कमाने का जो मोटिव है वो वी मंथली में है। वीकली में आप जस्ट लाइक आप बना सकते हो पोजीशन थोड़ी देर के लिए, एक दो घंटे अगर मूव आता है ठीक है, नहीं तो आप काट दो अपनी पोजीशन को उस बेसिस पे। आईवीज because मेरे को वहाँ पे मंथली में थोड़ी सी ठीक ठाक दिख रही थी, वीकली में थोड़ी सी ज़्यादा है, इसलिए हम मैंने जो पोजीशन बनाई है वो यहाँ पे मंथली वाले में बनाई है। अब बात कर लेते हैं Nifty के चार्ट की। तो चार्ट पे चलते हैं। तो चार्ट आपको क्लियरली अगर प्राइस एक्शन के हिसाब से यहाँ पे चार्ट देखा जाए, अभी तक क्या हुआ था, यहाँ पे Nifty ने टॉप बनाया, उसके बाद नीचे गिरा, उसके बाद बाउंस आया, फिर नीचे गिरा, फिर बाउंस आया, फिर नीचे गिरा, और फिर ये बाउंस आया और फिर ये नीचे गिरा। अभी तक इसने इस लो को टेस्ट नहीं किया, इवन इस लो के को भी टेस्ट नहीं किया है, और अब ये यहाँ पे ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये इस तरीके से अब ये नीचे आया है तो ये इस तरीके से ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं आपको किन लेवल पे फोकस करना चाहिए उसको हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला जो लेवल आता है बाइंग साइड पे, अगर आपको अपना एक स्ट्रॉन्ग पोजीशन बनानी है, वो सबसे पहला इंपॉर्टेंट लेवल आता है, वो है आपका ये।
सत्रह हज़ार छः सौ पचास के ऊपर अगर Nifty ट्रेड करने लग जाए तो ज़्यादा आपको दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है कि यहाँ से गिर जाएगा, ऊपर चला जाएगा फलाना। इसके ऊपर आपका बाय बनता है, एक ही लेवल बता रहा हूँ, इसके ऊपर आपका बाय बनता है। और यहाँ पे आप अगर ये क्रॉस कर जाता है लेवल, आप बाय करिए, सीधा सीधा आपका जो टारगेट होगा वो ये होगा। इस बाय को आप होल्ड भी कर सकते हो, ठीक है। अगर मंथली बेसिस पे आप ऑप्शन बाय कर रहे हो, फ्यूचर लॉन्ग कर रहे हो, तो आप इसको होल्ड भी कर सकते हो। इसके ऊपर पाँच दस मिनट ट्रेड कर गया अठारह हज़ार छः सौ पचास के ऊपर, तो आपको यहाँ पे लॉन्ग में जाना ही जाना है, ठीक है। इस लेवल के नीचे Nifty चला गया, ठीक है, और पाँच दस मिनट ट्रेड कर गया तो आपको शॉर्ट करना ही करना है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। इसीलिए मैं एक ही लेवल बता रहा हूँ आपको, इस लेवल के ऊपर और नीचे आपको बाय और सेल करना है, यानी ऊपर निकलता है बाय और नीचे जाता है सोलह हज़ार चार सौ बीस के नीचे जाता है तो सेल। क्लियरली ये लेवल है जो कि Nifty में यहाँ पे कामकाज करेगा। मंथली में अगर देखें यहाँ पे तो आपको ये दिख रहा है, ये मंथली की जो कैंडल है वो ऑलमोस्ट आपका एक डोजी टाइप की बन जाएगी अगर मंडे को मार्केट में बाउंस आ जाएगा तो यहाँ कहीं Nifty क्लोज हो सकता है सत्रह हज़ार दो सौ पचास के आसपास मंथली कैंडल में, ठीक है। तो आपको नेक्स्ट कैंडल है, हो सकता है पॉजिटिव आपको बनती हुई दिखाई दे, ठीक है। और अगर किसी को यहाँ पे अगर एज आ गैम्बल तरीके से खेलना है तो वो सिंपल सी चीज़ है, लॉन्ग साइड पे ही खेलने की कोशिश करे। इसके पीछे का दो रीज़न है। एक रीज़न है कि बजट में नेगेटिव आने के चांसेस थोड़े से कम है because of elections की वजह से। इलेक्शन से पहले बीजेपी सरकार शायद ही कोई नेगेटिव बजट देना पसंद करेगी, ठीक है। हो सकता है कुछ पॉजिटिव आ जाए, हालांकि एक्सपेक्टेशंस नहीं है, बट हो सकता है कुछ पॉजिटिव आ जाए। हो सकता है एस टी टी रिमूव हो जाए या और कम हो जाए, या फिर कोई एल टी सी जी के ऊपर कुछ नया अनाउंसमेंट हो जाए, ठीक है ना। तो आपको थोड़ा सा पॉजिटिव साइड ही प्ले करने की कोशिश करिएगा। तो ये है Nifty का व्यू जो आपको रखना है अगले दो ट्रेडिंग सेशन में अपना पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पे सत्रह हज़ार छः सौ पचास मार्क कर लीजिए, अगर ये लेवल निकलता है तो आप बाय करिए, और अगर नीचे सोलह हज़ार चार सौ के नीचे जाता है तो सेल करिए। इसके बीच में आपको प्राइस एक्शन देखना पड़ेगा, क्योंकि इवेंट है, जैसे जैसे वो अपना क्या कहते हैं निर्मला सीतारमन जी अपना अपना जो लेटर है बजट का, जो बेसिकली, अ, जो भी अपना पढ़ना स्टार्ट करेंगी, तो जैसे जैसे मार्केट रिएक्ट करेगा उन चीज़ों पे, तो वो प्राइस एक्शन आपको देखना पड़ेगा, उसके हिसाब से आपको ट्रेड करना पड़ेगा। बट लेवल वाइज यहाँ पे मेरा जो इम्पोर्टेंट लेवल है वो यही है, ठीक है। इस पे आप नज़र रख सकते हो। ग्लोबल मार्केट की मैंने ऑलरेडी आपको बता ही चुका हूँ, मेजर इंडेक्सेस में जाते हैं यहाँ पे, तो आपको दिखेगा डाउ करीब ऑलमोस्ट साढ़े पाँच सौ पॉइंट चढ़ के बंद हुआ, नैस्डैक करीब चार सौ पॉइंट चढ़ के बंद हुआ और S and P five hundred करीब ढाई परसेंट जंप के साथ सौ पॉइंट चढ़ के बंद हुआ है। जो यूरोपियन फ्यूचर्स नेगेटिव थे वो नेगेटिव में ही क्लोज हुए हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है ऑलरेडी ये दो दिन से जंप कर रहे थे तो थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग इनमें आ गई है। तो ये सारे पॉइंट हैं जो आपको ध्यान रखने हैं अगले एक से दो ट्रेडिंग सेशन में, यानी मंडे ट्यूसडे ट्रेडिंग सेशन में ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।